Hey guys, once again nice to meet you. आज हम सीखेंगे multiplication by duplex number. Duplex number क्या होते हैं? वो नंबर जैसे 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88, 99। आज हम इन नंबर से मल्टीप्लाई करना सीखेंगे। तो पहला क्वेश्चन है हमारा 3548 मल्टीप्लाई बाय 22। तो 22 को मैं ऐसे लिख सकती हूँ 11 इंटू टू लिख सकती हूँ ना। तो इस नंबर को पहले हम करेंगे 11 से मल्टीप्लाई और फिर जो आंसर आएगा उससे हम 2 से मल्टीप्लाई करेंगे। तो आइए करते हैं। 3 5 4 8 को 11 से मल्टीप्लाई करने के लिए हम इसके दोनों तरफ 0 अप्लाई कर देंगे और चेन मेथड से इसका प्लस करेंगे। तो 8 0 8, 4 और 8 12 होते हैं। 12 का 2 हम यहाँ लिखेंगे और 1 कैरी दिमाग में रखेंगे। 5 और 4 9 प्लस 1 कैरी, तो 10 का 0 यहाँ लिखेंगे, 1 कैरी दिमाग में रखेंगे। 3 और 5 होते हैं 8 प्लस 1 9, 3 और 0 3। तो ये हमारा 11 से मल्टीप्लाई करने के बाद आंसर आता है। अब हम इसे मल्टीप्लाई करेंगे 2 के साथ। तो 2 के साथ मल्टीप्लाई करने के लिए हम इसको लेफ्ट साइड से मल्टीप्लाई करेंगे। तो 2 3 ज़ा 6, 6 सिंगल डिजिट है और हमें सिंगल डिजिट नहीं लेना तो हम 0 6 लेंगे। 2 9 ज़ा 18, तो 18 का 1 हम 6 के ऊपर लिखेंगे और 8 6 के आगे। 2 0 ज़ा 0, तो 0 0 हम ऐसे लिखेंगे। 2 2 ज़ा 4, सिंगल डिजिट है तो 0 अप्लाई कर देंगे। 2 8 ज़ा 16। अब हम इसका सिंपल मेथड से प्लस करेंगे। 6 1 और 4 5 0 8 7 और 0 मत लिखो। तो ये हमारा आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं 3 2 1 2 9 को 44 से मल्टीप्लाई करना। तो इसको मैं लिख सकती हूँ 11 इंटू फोर, ठीक है। तो इस नंबर को अब पहले हम 11 से मल्टीप्लाई करेंगे और जो आंसर आएगा उसको 4 से मल्टीप्लाई करेंगे। तो आइए करते हैं। 3 2 1 2 9, 0 अप्लाई कर देंगे और चेन मेथड से प्लस करेंगे। 9 2 और 9 होते हैं 11 का 1 कैरी यहाँ लिखेंगे और 1 कैरी दिमाग में रखेंगे। 1 और 2 3 प्लस 1 4, 2 और 1 3, 3 और 2 5, 3 और 0 3। अब हम इसको 4 से मल्टीप्लाई करेंगे।
तो फोर थ्री ज़ा होते हैं ट्वेल्व, ट्वेल्व, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर वन ज़ा फोर, तो हम ज़ीरो फोर लेंगे। फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, सिंपल मेथड से प्लस करेंगे सिक्स, फोर और थ्री सेवन, ज़ीरो और सिक्स सिक्स, वन और टू थ्री, वन और ज़ीरो वन, टू टू फोर और one. That is answer. Now this is for you. Do practice and have fun. Thank you. Have a great day.